आपकी स्टोरियम ने सुनी थी तो एक टाइम आया था जब आप गंगा किनारे जाके बैठ गये थे उसमें आपको कुछ समझ नहीं आ रहा था तो उस समय मतलब आपने ये डिसिजन कैसे लिया कि अब आगे नहीं यहां से वापस जाना है रास्ता ही नहीं था घर जाने के लिए at least 90 रुपए चाहिए थे जेव में 40 रुपए थे कैसे घर जाते हैं और हम गंगा की किनारे चुप चाप बैठे बैठे हम कहीं कि अब बहुत टेंसन हो गया अब घर जाना चाहिए रूम पे और तो किराई की रूम पे या अदमी सारे लोग रहते गये अब बुस्ता से बोले जो ओनर थे क्या टाइम हो गया है तो गड़ी देखिये तो देखिये तो दो बज़रा था रात का दो धाई बज़ गया था तो होता है कई बार ऐसा समय आएगा कि लगेगा जैसे आप कुछ नहीं हो सकता है तो इससे घवराना नहीं है कभी-कभी ग कुछ ना कुछ है जो औरों के अंदर नहीं है तो वह मैं जानना चाहरा हूं कि वह ऐसा क्या था जहांसे कि आपका दिमाग यहां तक सोच पा रहा है कि मैं पूरे इंडिया में इतने बड़े लेवल का चेंज लेकर कर आ सकता हूं एजूकेशन फील में रेविलूशन लेक है तो हम उसको यह कोशिश करते हैं कि तुम्हें ऐसा लगे कि नहीं हमने दस बीस हजार का पड़ लिए यहां पर वो इमानदारी से कभी कमी और हमेशा अगर हम प्रॉमिस एक्स का करते हैं तो डिलिवर फोर एक्स करना चाहते है ध्यान से सुनना और ध्यान से समझना इस अगर आप समझ पाए तो बहुत आगे जाओगे लाइफ में एक वो होते हैं जो यह सोचते हैं कि हमें सब कुछ मिल जाए हमें कुछ भी करना ना पड़े दूसरी कैटेगरी होती है लोग की जिनको जितना मिलता है उसमें भी चोरी चकारी करते हैं या कोशिश करते हैं कि उससे कम दे सामने वाले को जितना की हमें मिल रहा है तीसरी कैटेगरी होती है लोग की जो इनके जैसे लोग होते हैं वो क्या करते हैं वो यह सुचते हैं कि अगर मैंने किसी से एक रुपे भी लिया देखा जाए तो दो-ड़ाइसो रुपे कुछ भी नहीं होता है दो-ड आपके उपर समय दीजिए उसको डेवलाप कीजिए जब आप अपने आपके उपर खर्च करते हैं तो आने वाले समय में लोग गूगल पर आपको सर्च करते हैं क्या बात है अ प्रृण या अपने अभी बनाया है या यह कोई पराना आपका वह बंते रहता है इस लोग बन जाता है कि अपके अंधरिय ठुपा हुआ है कहीं ना कहीं जह फ़ारा चाहता है कभी ओ कभी आपने सूचा होगा कुछ का हश कभी कभी देखे एंध सभत का संघत का बहुत अधर पड़ताहे addressed को हमीशन संघती का मतलब लोग फिलके मेले लेका संघती का मतलप है Então तो अच्छे लोग के साथ रहेंगे तो संग संग अच्छी गति होती जाएगी, घराब में रहेंगे तो यह भी होता है, बट अपने आपको थोड़ा सोचना चाहिए कि हम केवल जी के मर जाए इसके लिए नहीं आए हैं, लोग कहते हैं कि सर नाम क्यों नहीं बताते हैं, हमा तो हर कोई को यह सोचना चाहिए कि था कोई इंसान जो इतने कम फीज में इतनी सिख्छा जो महंगी थी जो कमाने का रास्ता था उसको भी एकदम कमपडिशन इतना कर दिया कि अब लोगों को अपनी फीज बढ़ाने में दर लगता है कि यार का लड़का कमेंट करता है कि खा है कि आठे रहे है यह जो अब अजय है लिए ऑफ इगा मतलब कुछ आपको एथी जी लाना है तो मतलब बच्चों जो तयार हो रहे हैं उनको यह चीज़े मदल इंटाइम पर दिखें तो समझे रिया जिए अब मेरी बात नहीं संदें यही होता है, सर का मोटिवेशन जादे हो जाता है जब आप स्ट्रगलिंग फेज में हैं, तो कम से कम चीजों को अपने उपर खर्च किजे, जादे से जादे सीखने में खर्च किजे, अगर आपको राजा बनने का सोख है, तो गुलाम की तरह मेहनत करना सीखिए, तब राजा बनना, यह दुख, यह दर्द, यह सब तेरे अं के लाँ में चीजा जादे हैं के में दुख, वह दूश जविसाओको करता हैं तो, आपको कि दिव में हो तो, मादेरा वाम क्रेंदा फैंटेर।